आजमगढ़ और रामपुर उपचुनाव के परिणाम अब आने वाले हैं 26 तारीख को। 26 तारीख का सभी को इंतजार है कि 26 तारीख को नतीजों में आखिर कौन सी पार्टी जीतेगी, बीजेपी, समाजवादी पार्टी या बहुजन समाज पार्टी कोई करेगी कमाल। दरअसल आपको बता दें कि आजमगढ़ के रण पर सबकी निगाहें हैं, क्योंकि रामपुर में सीधी टक्कर है। रामपुर में समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच सीधी टक्कर है, तो वहां पर और वैसे भी सपा का दबदबा थोड़ा वहां पर ज्यादा नजर आता है, लेकिन वोटिंग परसेंटेज डाउन होने की वजह से थोड़ी सी लूपहोल रहेगी और शंका भी दोनों ही पार्टियों के बीच बनी हुई है। लेकिन इसी बीच हम आपको बता रहे हैं आजमगढ़ की तरफ, आजमगढ़ के अंदर बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी गुड्डू जमाली, बीएसपी से ज्यादा गुड्डू जमाली का खुद का एक चेहरा है। गुड्डू जमाली के लोग पसंद करते हैं, गुड्डू जमाली क्षेत्र के अंदर लोकप्रिय है। लेकिन गुड्डू जमाली के सामने सबसे बड़ी जो चुनौती बनकर निकली है वो बीएसपी की छवि और खास तौर से गुड्डू जमाली का मुस्लिम समाज की पार्टी एआईएमआईएम में जाना और फिर से बीएसपी में लौट कर आना, ये थोड़ी सी आपको बता दें कि गुड्डू जमाली की कमी नजर आ रही है, वरना उनके लिए एक बहुत बड़ा सुनहरा मौका यहां से हो सकता था। जो भी हो, अब आजमगढ़ में चुनाव हो चुके हैं, संपन्न हो चुके हैं और जीतने की संभावनाएं किसकी ज़्यादा है इस पर हम चर्चा करते हैं। आपको बता दें कि नतीजे 26 तारीख को आएंगे और उससे पहले खबर ये मिल रही है आजमगढ़ के लोगों से चर्चाओं के अंदर कि गुड्डू जमाली इन प्रत्याशियों की अगर बात करें, जैसे चाहे धर्मेंद्र यादव समाजवादी पार्टी के हैं और दिनेश लाल यादव निरहुआ जो कि भारतीय जनता पार्टी के हैं, उनसे ज़्यादा अगर परफेक्टली छवि देखी जाए या व्यक्तित्व के तौर पर देखा जाए तो मुबारकपुर से पूर्व विधायक रह चुके बीएसपी प्रत्याशी गुड्डू जमाली की छवि इन सभी के ऊपर भारी पड़ती है। गुड्डू जमाली आपको बता दें कि उनका पार्टी से अलावा लोगों के बीच एक बहुत पर्सनल क्रेज है। निरहुआ इस बार थोड़े औसत नजर आ रहे हैं और पार्टी में भी आपको बता दें कि उनके बीच गुटबाजी देखने को मिली है। समाजवादी पार्टी का अपना गढ़ है, उसकी वजह से धर्मेंद्र यादव यहाँ पर मजबूत दिखाई दे रहे हैं। और साथ आपको बता दें कि उनके परिवार का जो दबदबा रहा है यादव समाज का और तमाम चीजें देखने को मिले, तो उस हिसाब से आपको बता दें कि सपा का धर्मेंद्र यादव का एक चेहरा मजबूत है। तो प्रत्याशियों के हिसाब से इन सभी से ज्यादा एक तरीके से गुड्डू जमाली उर्फ शाह आलम है वो सबसे ज्यादा मजबूत है। लेकिन आपको बता दें कि प्रत्याशी के साथ साथ वोटिंग पर आज की तारीख में काफ़ी कुछ फर्क पड़ने लगा है। आज कैंडिडेट से भी ज़्यादा आपको बता दें कि पार्टी को महत्व दिया जाने लगा है, विचारधारा से ज़्यादा आपको बता दें कि पार्टी को और उसकी अंधभक्ति को ज़्यादा ध्यान में देखा जाता है। इसकी वजह से यहाँ पर जो मुकाबला है वो दो धुरी के अंदर फंस चुका है और यहाँ पर सीधे तौर पर किसी को भी ये कहा नहीं जा सकता कि कौन सी पार्टी जीतेगी और कौन सी पार्टी आपको बता दें कि नीचे रहेगी। यहाँ पर एक चीज़ साफ देखी जा रही है कि जो व्यक्ति जीतेगा और जो हारेगा उसके बीच सीधी टक्कर रहेगी, लेकिन तीसरा व्यक्ति जो पीछे रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा पीछे रहेगा, वो चाहे कोई सी भी पार्टी का पीछे आपको बता दें कि रह सकता है। ऐसे में नहीं है तीसरे नंबर का जो कैंडिडेट होगा उसको एक तरफ साइडलाइन में रखा जाएगा। अब उनमें से कौन सा वो प्रत्याशी होगा जो साइड में रहेगा और बाकी दो प्रत्याशियों के बीच में टक्कर रहेगी, ऐसा आपको बता दें कि अनुमान लगाया जा रहा है। बाकी आपको बता दें कि चुनाव के नतीजों के बाद किसी के बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन यहां की जनता के बीच वोटिंग के बाद ये चर्चा है कि मुकाबला कांटे का है, नजदीकी मुकाबला है। और आपको बता दें कि सीधा भी मुकाबला है। एक तरफ से जो है दिखने में वो कांटे का नजर भले ही आता हो, लेकिन जनता ने वोट इस कदर दिए हैं कि जिसकी वजह से वो मुकाबला सीधा हो गया। मिलेंगे कृष्णा वीडियो अपडेटों के साथ, अब तक आप चलेते विदा, लाइक कीजिए।